नमस्कार दोस्तों, Electric Vehicle India में आपका स्वागत है। मैं हूं अजीत। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जब हम नई इलेक्ट्रिक स्कूटर परचेज करते हैं या फिर कार परचेज करते हैं तो हमें इलेक्ट्रिक गाड़ियों की रेंज उतनी नहीं मिल पाती जितनी की कंपनियां क्लेम करती हैं। दोस्तों, आजकल लोग पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमत के चलते इलेक्ट्रिक व्हीकल को ख़रीदना पसंद कर रहे हैं। इलेक्ट्रिक कारों से लेकर इलेक्ट्रिक बाइक्स और इलेक्ट्रिक स्कूटर तक भारतीय ऑटोमोबाइल्स बाज़ार में मौजूद हैं। इनमें से कई इलेक्ट्रिक वाहन ऐसे हैं जो अच्छी खासी रेंज देते हैं। जब आप इन्हें चलाते हैं तो कई बार इनमें कंपनी के दावे के मुताबिक रेंज नहीं मिल पाती। ऐसे में आपको बार-बार अपने इलेक्ट्रिक वाहन को चार्ज करना पड़ता है। अगर आपके पास भी कोई इलेक्ट्रिक वाहन है और आप इस समस्या से जूझ रहे हैं तो हम आपको इस समस्या का समाधान बताएंगे। इस दिक्कत को समझने के लिए आपको इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के बारे में जानना ज़रूरी है। उदाहरण के तौर पर मान लीजिए कि आपने कोई इलेक्ट्रिक स्कूटर खरीदी है जिसकी मैक्सिमम रेंज 80 किलोमीटर है। अगर उस स्कूटर की टॉप स्पीड 110 किलोमीटर प्रति घंटे है और आप लगातार इसी स्पीड पर अपने इलेक्ट्रिक स्कूटर को चला रहे हैं, तब आपको कंपनी के दावे के मुताबिक 80 किलोमीटर की रेंज नहीं मिलेगी। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब आप टॉप स्पीड में अपने इलेक्ट्रिक स्कूटर को चलाते हैं तो इसके लिए ज़्यादा बैटरी खर्च होती है। ऐसे में आपको 80 किलोमीटर वाली रेंज नहीं मिलेगी, बल्कि आपका स्कूटर 40 से 50 किलोमीटर की दूरी ही तय कर पाएगी। ठीक ऐसे ही इलेक्ट्रिक कार के साथ भी होता है। ऐसे में हम आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे आप सिंपल टिप्स को फॉलो करके अपने इलेक्ट्रिक वाहन की रेंज बढ़ा सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपके इलेक्ट्रिक वाहन कंपनी के दावे के अनुसार दी गई रेंज दे, तो ऐसा करने के लिए आपको अपने इलेक्ट्रिक वाहन को कम से कम स्पीड पर चलाना है। सिर्फ ऐसा करके ही आप मैक्सिमम रेंज हासिल कर सकते हैं। अगर आप तेज़ स्पीड में अपने इलेक्ट्रिक वाहन को चलाएंगे तो ऐसी स्थिति में आप इलेक्ट्रिक वाहन से मैक्सिमम रेंज हासिल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि बैटरी जल्द ख़त्म हो जाएगी और आप आधी दूरी ही तय कर पाएंगे। इसके लिए आपको अपने इलेक्ट्रिक वाहन को इकोनॉमिक मोड में ही चलाना पड़ेगा, क्योंकि इकोनॉमिक मोड में ही इलेक्ट्रिक गाड़ियों की टेस्टिंग होती है और वह रेंज उसी से निर्धारित की जाती है। इसीलिए अगर आप चाहते हैं कि आपकी इलेक्ट्रिक स्कूटर अच्छी Driving Range दे, तो आप हमेशा अपने गाड़ी को इकोनॉमिक मोड में ही चलाएं, न कि आप हाई स्पीड में चलाएं। हाई स्पीड में चलाने से गाड़ी की बैटरी थोड़ी सी जल्दी ख़त्म हो जाती है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले समय में आपको हमेशा नई नई वीडियो मिलती रहे।